जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर 25 फरवरी 2021 का बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, नेपाल की सुप्रीम कोर्ट ने किसके फैसले को पलटते हुए प्रतिनिधि सभा को फिर से बहाल कर दिया है? तो किसके फैसला जो है पलट दिया है नेपाल का जो सुप्रीम कोर्ट है इसने? तो प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर 1 आपका सही आंसर है। देखिए, नेपाल की सुप्रीम कोर्ट ने देश की संसद बहाल करने का आदेश दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली का फैसला पलट दिया है। प्रधानमंत्री हैं नेपाल के कौन? केपी शर्मा ओली। और केपी शर्मा ओली की सिफारिश पर राष्ट्रपति विद्या देव भंडारी ने पिछले साल 20 दिसंबर को नेपाली संसद भंग कर दी थी। और राष्ट्रपति की बात करें तो विद्या देव भंडारी यहाँ के राष्ट्रपति हैं नेपाल के। अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर 2 यहाँ पर पूछा गया है, निर्यात संगठन फ्यो ने नए अध्यक्ष के रूप में निम्न में से किसे नियुक्त किया है? तो नए अध्यक्ष के रूप में जो नियुक्त किया है फ्यो ने, वह किसको नियुक्त किया है? तो क्वेश्चन नंबर 2 का सही आंसर है ए शक्तिवेल। ये शक्तिवेल आपका यहाँ पर सही आंसर है। निर्यात के संगठन federation of India export organisation FIEO ने कहा है कि उसने ए शक्तिवेल को अपना नया अध्यक्ष चुन लिया है। और शक्तिवेल अभी कपड़ा निर्यात संवर्धन परिषद के चेयरमैन हैं। वे मुंबई स्थित व्यवसायी एस के सर्राफ की जगह लेंगे। शक्तिवेल ऐसे समय फ्यो का प्रभार ले रहे हैं जब देश का निर्यात कोविड-19 के असर धीरे धीरे से असर से उभरने लगा है। अगला क्वेश्चन क्या है? देखिए क्वेश्चन नंबर जो 3 है यहाँ पर पूछा गया है कि नागालैंड में केंद्र और राज्य सरकार ने शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार हेतु विश्व बैंक के साथ कितने लाख डॉलर के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो क्वेश्चन नंबर 3 आपका यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका सही आंसर है यहाँ पर क्या है? राइट आंसर 6 करोड़ 80 लाख डॉलर आपका यहाँ पर सही आंसर है। देखिए, नागालैंड में केंद्र और राज्य सरकार ने शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के लिए विश्व बैंक के साथ 6 करोड़ 80 लाख डॉलर के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इस समझौते से कक्षा में शिक्षा के स्तर में सुधार होगा और शिक्षकों की क्षमता भी बढ़ेगी। इसके अतिरिक्त जो है इससे छात्रों और शिक्षकों को ऑनलाइन शिक्षा के लिए आवश्यक प्रौद्योगिकी हासिल करने में भी मदद यहाँ पर मिलेगी।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और देख लेते हैं ये क्या है कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मध्य प्रदेश के होशंगाबाद शहर का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है नर्मदापुरम। विकल्प नंबर 1 आपका यहाँ पर सही आंसर है। तो एमपी का जो करंट अफेयर से संबंधित ये क्वेश्चन आपका बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं और इन्होंने मध्य प्रदेश के होशंगाबाद शहर का नाम बदलकर नर्मदापुरम रखने की घोषणा की है। नर्मदापुरम जो है इसका नया नाम रखा जाएगा। होशंगाबाद शहर का नाम एक हमलावर होशंग शाह थे, होशंग शाह इनके नाम पर होशंगाबाद का नाम रखा गया और जो कि मालवा का पहला शासक था और यह जिला नर्मदा प्रभाग और बरार का हिस्सा था। और होशंगाबाद नर्मदा नदी के किनारे सुंदर घाटों के लिए प्रसिद्ध है। इसका प्रमुख आकर्षण की बात करें तो सेठानी घाट जो है यहाँ पर वह प्रमुख आकर्षण का केंद्र है। होशंगाबाद का नाम अब नर्मदा नदी पर नर्मदापुरम रखा जाएगा। नर्मदा नदी मध्य प्रदेश की जीवन रेखा है। बिल्कुल सही, मध्य प्रदेश की जीवन रेखा किस नदी को कहा जाता है अगर पूछा जाए आपसे तो नर्मदा नदी आंसर आप लगा देना इसको। नर्मदा नदी को मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कहा जाता है इस नदी को। अगला क्वेश्चन है, रक्षा अधिग्रहण परिषद ने भारतीय सुरक्षा बलों की जरूरतों को देखते हुए कितने करोड़ रुपए के पूंजीगत अधिग्रहण प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? तो ये क्वेश्चन नंबर 5 आपका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका सही आंसर है 13,700 करोड़ रुपए। 13,700 करोड़ रुपए आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है। रक्षा अधिग्रहण परिषद ने भारतीय सुरक्षा बलों की जरूरतों को देखते हुए 13,700 करोड़ रुपए की पूंजीगत अधिग्रहण प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। रक्षा मंत्रालय की तरफ से जारी बयान में कहा गया है, थल, वायु और नौसेना के लिए हथियारों और अन्य रक्षा सामानों की खरीदारी की जाएगी। रक्षा मंत्रालय के बयान में आगे कहा गया कि ये सभी रक्षा अधिग्रहण प्रस्ताव को स्वदेशी तरीके से डिजाइन, डेवलप और तैयार किया गया है। और अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में किस देश ने गिद्ध के लिए विषैली दवाओं पर प्रतिबंध लगाया है? वह देश कौन सा है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और वह देश है कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 6 का विकल्प नंबर सी राइट आंसर है, यानी कि बांग्लादेश। देखिए बांग्लादेश एक ऐसा पहला देश बन गया है, याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बांग्लादेश एक ऐसा पहला देश बन गया है जिसने दर्द निवारक कीटोप्रोफेन पर प्रतिबंध लगा दिया है। मवेशियों के इलाज के लिए इस दर्द निवारक दवा का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है, लेकिन यह दर्द निवारक दवा गिद्धों के लिए विषैली है। विश्व स्तर पर संकटग्रस्त गिद्धों की विशेष आबादी को बचाने के लिए यह एक ऐतिहासिक कदम उठाया है। यह किसने उठाया? बांग्लादेश ने। बांग्लादेश जो देश है इसने यह कदम उठाया है। और अगला क्वेश्चन क्या है? तो ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7 है, देख लें। केरल सरकार ने हाल ही में पारंपरिक आंगनबाड़ियों को बेहतर सुविधा के साथ स्मार्ट अवसंरचना के रूप में विकसित करने के लिए कितने करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? तो केरल सरकार ने ये मंजूरी दी है, कितने करोड़ रुपए की मंजूरी दी है ये आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 7 का सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि 9 करोड़ रुपए। 9 करोड़ रुपए आपका यहाँ पर सही आंसर है। 9 करोड़ रुपए की यहाँ पर मंजूरी दी है और राज्य सरकार की योजना के मुताबिक इन स्मार्ट आंगनबाड़ियों को चरणबद्ध तरीके से विकसित किया जाएगा। इसका उद्देश्य बच्चों का मानसिक और शारीरिक विकास सुनिश्चित करने के लिए आंगनबाड़ियों में मौजूद सुविधा को अधिक बाल सुलभ बनाना है, इसका जो है प्रमुख उद्देश्य है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 अपने यहाँ पर क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 8 पूछा गया है, केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? क्वेश्चन नंबर 8 है और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस मनाया जाता है, यह आपका 24 फरवरी को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 24 फरवरी, विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है। और 24 फरवरी को केंद्रीय प्रत्यक्ष कर सीमा शुल्क बोर्ड द्वारा देश भर में केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को देश के प्रति केंद्रीय उत्पाद और सीमा शुल्क बोर्ड की सेवा में योगदान देने के लिए मनाया जाता है। इस दिवस को 24 फरवरी 1944 को केंद्रीय उत्पाद शुल्क और नमक अधिनियम को लागू करने की स्मृति में मनाया जाता है। तो नमक अधिनियम को लागू करने की स्मृति में कौन सा दिवस मनाया जाता है? केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पिछले वीडियो का चैलेंज प्रश्न है, ये हमने आपके लिए चैलेंज प्रश्न दिया था कि गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है। तो ये जो बहुत सारे लोगों ने राइट आंसर बताया था कि ये जो जलधारा है यह जानी जाती है मेघना के नाम से। मेघना यानी कि विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। यहाँ पर देख लें, थोड़ी सी हम बता दें आपके लिए क्या है कि मेघना नदी बांग्लादेश की एक प्रमुख नदी है। यह गंगा नदी के मुहाने पर डेल्टा बनाने वाली तीन प्रमुख सहायक नदियों में से एक है। इन नदियों से विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन डेल्टा बनाया जाता है। यहाँ सुंदरी नामक वन पाया जाता है, जिस कारण इसे सुंदरबन डेल्टा कहा जाता है। ये भी आपका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और बंगाल की खाड़ी में जो है यहाँ पर देखिए सुंदरबन डेल्टा का इसको कहते हैं, और जो कि बंगाल की खाड़ी में खुलता है। मेघना में पद्मा नदी चांदपुर जिला में मिलती है और अंततः ये भोला जिला में बंगाल की खाड़ी में मिलती है। तो जो मेघना नदी है यह आपके लिए बताना है, यह जाकर जो है कहाँ पर मिलती है, अगर पूछा जाए क्वेश्चन तो यह जाकर बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है जो मेघना नदी है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन आज का चैलेंज प्रश्न, 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य में महिला में महिलाओं में साक्षरता दर सबसे कम है? देखिए आपसे यहाँ पर 2011 की जनगणना के अनुसार पूछा है और महिलाओं में साक्षरता दर सबसे कम पूछा है। तो बिहार में है, राजस्थान में है, उड़ीसा में है, सिक्किम में है, ये आपके चार विकल्प दिए गए हैं। आंसर अगर आपसे बनता है तो कमेंट में आप आंसर जरूर बताएं क्या होगा इसका सही आंसर। तो इस प्रकार आज के वीडियो में बस इतना ही। यहाँ पर अपने बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए करंट अफेयर के। तो कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करना है ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। PDF के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है टेलीग्राम ग्रुप की, यहाँ से आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। यहाँ पर आपके लिए PDF study material उपलब्ध कराया जाता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोगों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।